कि सुनिए कि बहुत फर्क ला दिया है उसने मेरे बीते हुए कल और आज में मरीज महबबत के रोगी कुछ ज्यादा ही है प्रयाग राज में कि बहुत फर्क ला दिया है उसने मेरे बीते हुए कल और आज में मरीज महबबत के रोगी कुछ ज्यादा ही है प्रयाग राज में लोग कहते हैं कि महबबत बहुत तकलीव देती है पर महबबत से ज्यादा भी कुछ तकलीव देती है मैंने अक्सर जिम्मेदारियों को जागते और ख्वाबों को सोते देखा है महबस से ज़्यादा तकलीफे देती है घर की मुसीबते मैंने उन मुसीबतों में मा को रोते देखा है सुपिया एक लड़का जब परिसानी में होता है प्रॉबलम में होता है और अपनी मां से कुछ सेयर करता है और मम्मी और लड़के की बीच में कुछ बाते होती है तो कहता है कि परिसानी छोटी हो या बड़ी हर बार तुने मुझे होसला दिया और गले से लगाया है मुझे होसला दिया और गले से लगाया है लगता है आज फुर्सत में है जमाने वाले देखो मेरी नाकामी पर हर सक्स हसने आया है मा ने कहा हसने दे लोगों को अपनी नाकामी ओपर कौन कमगत यहां ताउम्रो बसने आया है सुप्रिया लड़कियां दिल पे ना लें कि हम सबको अपना बनाते गए ना जाने हम किसके हिस्से थे बुजुर्ग जो सुना गए हमें सब पुराने किस्से थे अब जमाना बदल चुका है अब लड़के की काम्याबी में लड़की का कोई किरदार नहीं होता और ना हो लड़का काम्याब अगर तो लड़की को उससे प्यार नहीं होता अब तो एक दो लाइन ममी कहती है मुझे मेरी जो लिखता हूं उसी पर भी कहती है कुछ कि पल में बदल जाते हैं लोगों के मन पसंद सक्स यहां हर वक्त के लिए कोई किसी के खास नहीं रहते मा कहती है कहां खोई हो खुश रहा करो तुम्हारी उम्र के लड़के उदास नहीं रहते मा बहन पतनी जिम्मेदारियों से भरे हर रिस्ते में इने अपनाया गया दूसरों की खुशी के लिए इनके ख्वाइसों को दफनाया गया कि मा, बहन, पतनी जिम्मेदारियों से भरे हर रिस्ते में इन्हें अपनाया गया दूसरों की खुसी के लिए इनके ख्वाइसों को दफनाया गया और अगर महबत में दगा करने के लिए मसहूर है ये मैं पूचता हूँ फिर क्यों इनके लिए ताजमहल बनाये गया चूटे लाखों हैं यहां सच्चे सिर्फ हजार हैं मेठा बोलकर भरोसा जीतने की परंपरा आज भी बरकरार है किसी पर यकीन करो तो जरा सोच समझ कर करना ये इंसानों की दुनिया है यहां हर सक्स कलाकार है हजारों लाखों में अब करोडों में ही मिलेगा तुम्हें वो सक्स तुम्हारे इरादे से जिसका इरादा मिले जो मिल रहा है उपर वाले से उसी में खुच रहो भले ही वो पूरा के बजाए आधा मिले और कितनी तकलीफ मिल रही है इस जनम ये मस सोचो क्या पता अगले जनम इस से जादा मिले